इतिहास में कभी किसी राजनीता के घर से इतने नोट बरामत नहीं हुए सिर्फ एक कमरे में 200 करोड नोट कैसे नज़र आते हैं ये पूरी दुनिया ने पहली बार देखा है 300 करोड से जादा के नोटों की गड़ियां देखकर लोग आश्यर यच्छा कित हो गए हैं एक दो लाक नहीं पूरे 40 लाक से जादा नोटों वाली तस्वीरें सोचल मीडिया पर ट्रेंड कर रही हैं नोट कहीं बैक्स में नज़र आ रहे हैं तो कहीं अलमारी में धसा धस भरे हुए नज़र आ रही हैं इतने नोटों को गिनने के लिए आयकर विभाग की मशीने कमपर गएं कश्मीर से कन्या कुमारी तक और गोजराट से लेका रसम तक पूरे देश के अंदर इस वक्त की सबसे बड़ी तस्वीर और सबसे बड़ी खबर यही है कि कॉंग्रेस सांसत का कैश लोग जिसमें कैश की सीमा खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है आयकर विभाग ने पहले ये कहा कि 200 करोड के करीब नोट जब्द हो सकते हैं लेकिन नोट और मिलते जा रहे थे इसलिए आयकर विभाग ने नया अनुमान जारी किया कि धाई सो करोड के करीब नोट जब्द हो सकते हैं लेकिन अब समचार ये है कि अब तक दीन सो करोड रुपए के नोट मिल चुके हैं अभी ना जाने और कितना बड़ा खजाना कॉंग्रेस के सांसत धीरज साहू की कंपनियों के परिसर और उनके घर में छुपा हुआ है इतना बड़ा खजाना की कुबेर का खजाना भी फीका पड़ जाए रिपोर्स तो ये भी आ रही है कि नोट इतने ज्यादा हैं कि गिंते गिंते नोट गिनने की मशीने जाम होती जा रही है नोटों के बंडलों के भोज से नोट गिनने की मशीन हाफ रही है लेकिन नोट है कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे है प्रधान मंत्री मोधी के एक ट्वीट का मतलब बीजेपी के अंदर क्या होता है इसकी पूरी तस्वीर उस वक्त देखने को मिली जब धीरज साहू के मुद्दे पर प्रधान मंत्री के सिर्फ एक ट्वीट के बाद ही बीजेपी की प्रेस कॉन फ्रेंस भी इसी मुद्दे पर हुई और इसके बाद पूरे देश के अंदर बीजेपी के हजारों कार्यकर तर कश्मीर से कन्या कुमारी तर सणकू पर भी उतर है उत्तर प्रदेश के सीतापूर से लेकर उत्तर खंड के उत्तरकाशी तर जारखंड के लोहर दगा से लेकर करनाटक के बैंगलोर उतर, राजस्थान के जैपूर से लेकर हिमाचल प्रदेश के कामड़ा उतर और जम्मो कश्मीर के जम्मो शहर से लेकर उत्तर प्रदेश के लखनव उतर देश के कोने कोने में बीजेपी के कारेकरताओं के वैननस और पोस्टर्स, कॉंग्रेस और करप्शन के खिलाफ नारिवाजी से भरे पड़े थे इन सभी राज्यों में बीजेपी के नेता धीरत साहू को कड़भुतली और मोधी विरोधी गड़बंदन को करप्शन की दुखान का असली मालिक बता रही है क्यों ये इंडी अलायंस के जो सैयोगी दल है कॉंग्रेस के ये भ्रष्ट आचार के खिलाफ क्यों नहीं बोल रहे हैं क्यों स्वागत नहीं कर रहे हैं ये इडी का सीबी आई का विरोध क्यों कर रहे हैं ये नोटबंदी का विरोध क्यों कर रहे हैं साफ दिखता है चोर कश्मीर से कन्या कुमारी तक यानी राश्ट्र व्यापी प्रदर्शन दरसल बीजेपी के उसी रंडीति का हिस्सा है जिसके बारे में कहा जाता है कि बीजेपी को चुनाव जीतना आता है बीजेपी एक ऐसी चुनाव मशीन है जो अपने विरोधियों को समलने तक का मौका नहीं देती है अभी एक हपता भी नहीं बीता जब बीजेपी ने तीन राज्यों में चुनाव जीतकर इतियास रचा और उसके ठीक चार दिन बाद ही कॉंग्रेस पार्टी को शर्विंदा क करने वाले कॉंग्रेसी सांसत के कैश लीक की तस्वीर है देशवर के करोड़ा मुवाइल फोन्स पर वाइरल हो गई हैं तीन राज्यों में जीतकी इतनी बड़ी सफलता के बाद भी बीजेपी के कारेकरता सुख चैन की सांस लेने के लिए आराम से नहीं बैठे बलकि और में जारत की सुतंत्र है वो सबकी जाच कर सकते हैं मेरी ऑपकी बी कर सकती है और इसके प्रमान हैं ये इनके जूटे आरोफ जंता को पता है इनंके तथे रखने से कोई फाइदा नहीं है जो पैसा इनकी अलमारियों में जमा है बिस्तर बैड़ों प्याइब मैं जमा ह यही नहीं बीजेपी के बड़े रणनीतिकार अमित शाह ने भी प्रधान मंत्री मोधी के ट्वीट के बाद अपना बयान दे दिया और किसी राजनीता के घर से बरामद हुई इस एतिहासी कारवाई पर सरकार के रुख को भी साफ कर दिया दो दिन पहले ही अखबारों में हमने ऐसी तस्वीरे देखी मैं तो अचमभीत रह गया किसी पाटी के सांसत के घर से इतने सारे नौट निकलना मैं विश्वास से कह रहा हूँ इतने सारे इंडस्ट्रियालिस्ट बैटे हैं आपने इतने नौट आपके जीवन में नहीं देखे होंगे सिरिफ बैंक क्या काम करने वाले टेजरी के लोगों नहीं देखे होंगे परन्तु आज मोदी जी के नेत्रुतों में पारदर सीता के साथ विकास का सुत्र जहां जहां भारतिये जनता पार्टी की सरकारे हैं वहां जमीन पर उत्रा है वास्तविक बना है और आज मोदी जी ने जिस कठोरता के साथ ब्रश्टाचार के खिलाब काम किया है मैं देश की जनता को विश्वास बिलाना चाहता हूँ कि बिश्टाचार करने वालों को बक्सा नहीं जाएगा कितना भी बड़ा व्यक्ति है वो उसका डंड़ कूँ जूट बोल कर किस तरह से इंकम टैक्स की चोरी करके 300 करोड रुपए एकठा दिये गये थे इसकी पूरी पर्ताल आयकर विभाग में शुरू कर दी है अब तो आयकर विभाग में धीरत साहू की कंपनियों के कैंपस के अलावा धीरत साहू के घर पर भी छापे मारी का काम शुरू कर दिया है आयकर विभाग उस वक्त चोंग गया जब आयकर अधिकार अधिकारियों ने धीरत साहू के जार कर दिया है खंड के राची में मौझूद घर पर शापे मारी की धीरत साहू के घर से तीन बैक जब्द किया गया और तावा किया जारा है कि इन तीनों बैक में जेवर ही जेवर है करप्ट राजनेता किस तरह से पूरे देश की वेवस्था की आखों में धूल जोगते हैं इसका एक नमूना कॉंग्रेस की सांसत धीरत साहू ने भी पेश किया है दरसल कॉंग्रेस पार्टी के राजसभा सांसत धीरत साहू ने 2018 में चुनाव आयोग को बताया था कि उनके पास कुल 34 करोड की संपत्ती है लेकिन आयकर विभाग को धीरत साहू के पास से अब तक 300 करोड रुपय कैश मिल चुका है धीरत साहू कॉंग्रेस पार्टी के कोई छुट भईया नेता नहीं है कॉंग्रेस पार्टी ने एक बार नहीं बलकि तीन तीन बार राजसभा का सांसत चुनकर उनको दिल्ली भेजा है अब जहारखंड में बीजेपी के नेता ये आरोप लगा रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ने पैसे लेकर धीरत साहू को बार बार राजसभा में भीजा सारा पैसा, गरीबों का पैसा जो कॉंग्रेस के नेता और कॉंग्रेस पार्टी हडपती है वही संकल प्रधानमंत्री जी ने लिया है एक-एक रुपईया गरीबों को हम लोटाएंगे और ऐसे भरष्टाचारी लोगों को सक्ष से सक्ष सजा हम दो गिलवाएंगे धीरत साहू की राजनितिक हैसियत कॉंगेस पार्टी के अंदर कितनी बड़ी है आप इस बात से समझ सकते हैं कि जब भारत जोडो यात्रा जार्खंड में शुरू होई तो धीरत साहू राहूल गांधी के साथ साथ राहूल गांधी के करीब चलते हुए नजर आए भारत जोडो यात्रा में धीरत साहू ना सिर्फ साजीदार थे बलकि जारखंड के अंदर राहुल की भारत जोडो यात्रा को हिट कराने की जिम्मेदारी भी धीरत साहू पर थी धीरत साहू का पूरा राजनीतिक करियर देखिए तो समझ आएगा कि धन्वल की ताकत क्या होती है धीरत साहू कॉंग्रेस से तीन बार राज सवा के सांसद रे चुके हैं दो बार लोग सवा का चुनाओ लड़ चुके हैं और संसत की कई समितियों के सदस विरे चुके हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि साहू परिवार 40 साल से सराब का रुबार में है ये सवाल उठ रहा है कि क्या ये सारे नोट जिसको देखकर देश के करोडों लोगों की आँखें फटी की फटी रह गई है क्या ये सारा खजाना वो इंकम टैक्स है जो शराब के जरीए कमाया गया लेकिन सरकार से चुराया गया राहूल गांदी जी पूछे ना ये महबबत की कौन सी दुकान है वो देश में महबबत के दुकान खोज रहे थे ना तो ये धाय तीन सो क्रोड रुपया मिला है कैश कॉंग्रेस के एक MP के अपने और परिवार के बिजनेस प्रमाइसेस से तो राहूल गांदी जी ये महबबत की कौन सी दुकान है भरष्टा चार की मूर्ती है कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया गटबंधन में आपने देखा बंगाल में कितने सो क्रोड रुपय मिले मिलते चले जा रहे हैं मंत्री जेल में जा रहे हैं फिर भी कोई सोच नहीं ED और CBI का इतना हल्ला करते थे अभी तिनो प्रदेश की जनता ने क्या जवाब दिया तो मोदी जी का हवान था भ्रष्टा चार पर करवाई उसको देश साथ खड़ा है कॉंग्रेस सांसत धीरत साहू का परिवार शराब कारोबार से जोड़ा रहा है बलदेव साहू और ग्रुप आफ कंपनी मूल रूप से जारखन के लोहर दगा जिले की है इस कंपनी ने 40 साल पहले ओडिशा में देशी शराब बनानी शुरू की थी और बात में इस शराब की बड़ी कंपनी बन गई आरोपी बंटी साहू भी शराब कंपनी में बलदेव साहू इंफ्रास्ट्रक्चर से संबन गी थे इन सभी आरोपियों से आयकर विभाग ने पूछताच शुरू कर दी है खास बात यह है कि तीन राज्यों में चुनावी जीत के बाद ही शाम को ब्रधान मंत्री मोदी ने जनता को धन्यवाद देते हुए कहा था कि करप्शन पर सरकार के आक्शन को जनता से समर्थन मिला है भाजपा की केंद्र सरकार ने देश में ब्रस्टा चार के विर्द जो अभियान छेड़ रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है यह उन्दलों उन्नेताओं को बोटर की साप साप चेतावनी है जो ब्रस्टा चारियों के साथ खड़े होने में जराबी शर्मन वह नहीं करते उन लोगों को देश की जनता ने आज साप साप संदे दे दिया कुल मिलाकर साल 2014 के चुनाओं में भी बीजे पीने घोटालों के लिस्ट दिखा कर कॉंग्रिस को बैक फुट पर धकेल दिया था लेकिन अब इतने नोटों के अलमारिया देख कर ही जनता को मोदी का मैसेज मिल गया है करप्शन के मुद्दे पर अब कॉंग्रिस के लिए जबाब देपाना काफी मुश्किल नजर आता है